नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट uaVs को लेके है और अभी हम मेल uaVs के बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि medium altitude long endurance UAVs के बारे में बात करने वाले हैं। रिसेंटली indian आर्मी, नेवी और एयरफोर्स की तरफ से ये हिंट दिया गया कि वो अभी बड़ी मात्रा में मेल कैटेगरी की uav को अपने सर्विस में शामिल करने वाले हैं। अभी कुछ महीने पहले की बात है, भारत की तरफ से यूनाइटेड स्टेट के साथ लगभग 31 प्रेडेटर ड्रोन्स को खरीदने के लिए एक डील को फाइनल किया गया था, जिनको हमारी तीनों सर्विस आगे चल के डिवाइड करके ऑपरेट करने वाले हैं। लेकिन ये जो 31 ड्रोन्स खरीदे गए थे ये मेल कैटेगरी यानी कि medium altitude long endurance category के नहीं बल्कि हेल कैटेगरी के uav होने वाले थे, जिनको हम high altitude long endurance category के uav कह सकते हैं, जिनकी एंड्योरेंस और ऑपरेटिंग रेंज और सर्विस सीलिंग भी बाकी किसी भी मेल कैटेगरी की uav के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा होता है और ये काफ़ी ज़्यादा पेलोड को भी कैरी कर सकते हैं। इसी वजह से अभी हमारी ट्राई सर्विस की तरफ से कुल मिलाकर 155 मेल कैटेगरी के ड्रोन्स को अपने सर्विस में शामिल करने का फैसला किया जा रहा है। अब अभी हमारे पास मेल कैटेगरी के अंदर 2 से 3 इंडिजिनस ऑप्शन मौजूद है, जिसमें सबसे पहले तो हमारा रुस्तम 2 या तापस uav होने वाला है, जिसके बाद आर्चर एनजी को एक और इंडिजिनस ऑप्शन कहा जा सकता है और इसके बाद अभी हर्मिस 900 या दुष्टी 10 जैसे uaVs को भी इस सेगमेंट में कंसिडर किया जा सकता है। इन ड्रोन्स को मेनली सर्वेलेंस के लिए खरीदा जाने वाला है। पहले जब एस्टिमेट किया गया था तो ऐसे करीब 97 uaVs को खरीदने का प्लान किया गया था, लेकिन अभी एडिशनल डिमांड को देखते हुए तीनों सर्विस में कंबाइंड करके 155 यूनिट्स को खरीदने का प्लान किया जा रहा है। अब इन 155 में से आर्मी, नेवी और एयरफोर्स की तरफ से कितने कितने uaVs को ऑपरेट किया जाएगा ये वर्तमान के लिए बताया नहीं जा रहा है, जो कि आगे चल के पता चलने वाला है। लेकिन एक बात तो तय है कि इसमें सिर्फ इंडिजिनस ऑप्शन को सिलेक्ट किया जाने वाला है। अगला update high altitude pseudo satellite की तरफ से है। अगर आप रेगुलर बेसिस पर defence news को फॉलो करते हैं या देखते हैं तो आपको पता होगा कि भारत की तरफ से अभी High Altitude Pseudo-Satellites को डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है, जिनको लॉन्ग डिस्टेंस सर्वेलेंस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और इनको बोथ सिविलियन और मिलिट्री एप्लीकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। अभी भारत के अंदर ऐसे दो सिस्टम को अलग अलग इंस्टीट्यूट की तरफ से डेवलप किया जा रहा है, जिसमें एक तरफ HAL और new space research and technology की तरफ से जॉइंटली एक सिस्टम को डेवलप किया जा रहा है और एक तरफ नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी की तरफ से एक और सिस्टम को डेवलप किया जा रहा है, जो कि सेम कैटेगरी के सिस्टम्स होने वाले हैं। इनमें से अभी new space research and technology की तरफ से पब्लिश किए गए कुछ वीडियोज से पता चला है कि High Altitude Pseudo-Satellites को डेवलप करने में न्यू स्पेस को अभी काफ़ी हद तक सफलता मिल चुकी है और अभी न्यू स्पेस की तरफ से इनकी एक सब स्केल टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर का डेवलपमेंटल टेस्ट को करना शुरू किया जा चुका है। रिसेंटली किए गए एक टेस्टिंग के दौरान इसको इंडिपेंडेंटली ऑपरेट करता हुआ दिखाया गया था, यानी कि अभी इसे ऑटोनोमस मोड में टेस्ट किया जा रहा है। इस टेस्टिंग के बाद आगे चल के इसकी कुछ और प्रोटोटाइप्स को भी बनाया जाने वाला है और जल्दी जो हमारा हाई एल्टीट्यूड Pseudo-Satellite का प्रोडक्शन वेरिएंट होगा उसकी विंग स्पैन करीब 59 मीटर के आसपास होने वाली है, लेकिन अभी जिस डेवलपमेंटल यूनिट की टेस्टिंग किया जा रहा था उसकी विंग स्पैन करीब 7.5 मीटर का था। इसके बाद जब इसकी फेज टू की टेस्टिंग को Start किया जाएगा तो उस दौरान एक लार्जर विंग वाली प्रोटोटाइप को बनाया जाएगा जिसकी विंग स्पैन 16 मीटर के आसपास होने वाली और इसके बाद इसकी फेज थ्री के दौरान एक और प्रोटोटाइप को टेस्ट करना शुरू किया जाएगा जिसकी विंग स्पैन करीब 24 मीटर के आसपास होने वाली है और इसके बाद जाके अंत में फाइनल प्रोटोटाइप को बनाया जाएगा जिसकी विंग स्पैन 59 मीटर तक होने वाली है और ये जो आखिरी वेरिएंट होगा इसको प्रोडक्शन रेडी वेरिएंट कहा जा सकता है। अब जैसे कि एक सोलर पावर uav होने वाली है तो एक बार टेक ऑफ करने के बाद ये लगातार नब्बे दिन तक ऑपरेट कर सकता है और ये लगभग 65,000 फीट की ऊंचाई में ऑपरेट कर सकता है, जिस वजह से ये काफ़ी लंबी दूरी तक नज़र रख सकता है। यानी कि अगर हम एक हाई एल्टीट्यूड Pseudo-Satellite को भारत और pakistan के बॉर्डर के करीब डिप्लॉय करते हैं तो हम आसानी से pakistan के 60 से 100 किलोमीटर के अंदर तक नज़र रख सकते हैं और ये बिना कोई दिक्कत के 90 दिन तक ऑपरेट कर सकता है और इसकी मदद से हम काफ़ी लंबे समय तक आसानी से एरियल सर्वेलेंस को कर सकते हैं, जिससे हमारी सिचुएशनल अवेयरनेस काफ़ी हद तक बेहतर होने वाली है। अगला अपडेट Tejas MK1A की तरफ से है। अभी indian एयरफोर्स की तरफ से इसी महीने के अंत तक defence एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से एडिशनल Tejas MK1A को खरीदने के लिए अप्रूवल देने के लिए रिक्वेस्ट किया जा रहा है, जिसमें indian एयरफोर्स की तरफ से अभी एडिशनल 97 तेजस को खरीदने का प्लान किया जा रहा है, जो कि इसकी MK1A variant के होने वाले हैं, जो कि फ्यूचर में हमारे मिग 21 या मिग 27 जैसे एयरक्राफ्ट जो कि रिटायर होने वाले हैं उनको रिप्लेस करने वाले हैं। और इस डील को अभी indian एयरफोर्स जल्दी से जल्दी फाइनल करना चाहते हैं और इसी साल के अंत तक ही Indian air force additional 97 Tejas MK1A के लिए ऑफिशियल ऑर्डर को प्लेस करना चाहती है। अब ये बात सुनने के बाद HAL की तरफ से भी Tejas MK1A की प्रोडक्शन रेट को बढ़ाने का फैसला किया जा रहा है और अभी HAL की तरफ से ये कहा जा रहा है कि वो अभी अपनी प्रोडक्शन रेट को बढ़ाने वाले और अभी साल भर में HAL करीब 16 तेजस को बना रहा है, लेकिन एडिशनल ऑर्डर की बात सामने आने की वजह से अभी HAL की तरफ से साल भर में 24 तेजस को बनाने का प्लान किया जा रहा है, जिस वजह से अभी नासिक डिवीजन को भी तेजस को बनाने के लिए एक्टिव कर दिया जाएगा, जिसमें एडिशनल आठ तेजस को मैन्युफैक्चर किया जा सके, यानी कि साल भर में हम एडिशनल आठ तेजस को वहां से बना सकते हैं और अभी बेंगलोर डिवीजन में सोलह तेजस को पहले से ही बनाया जा रहा है, तो कुल मिलाकर हम साल भर में चौबीस तेजस को मैन्युफैक्चर कर सकेंगे। अभी पहले जो 83 Tejas MK1A के लिए ऑर्डर को प्लेस किया गया था उनकी डिलीवरी से शुरू होने वाली थी, जिसमें पहले क्वार्टर के अंदर करीब तीन तेजस एम के वन को indian एयरफोर्स को डिलीवर करना था और इनकी डिलीवरी दो हज़ार उनतीस तक कंप्लीट होने वाला था। लेकिन HAL अभी 2028 से पहले पहले ऑर्डर किए गए तेजस एम के वन की डिलीवरी को कंप्लीट करना चाहती है। इसके बाद एडिशनल तेजस को बनाना शुरू किया जाएगा और 2025 तक HAL की तरफ से साल में करीब 24 तेजस को मैन्युफैक्चर करने का एम रखा रहा है। हालांकि ये जो एम है इसको 2022 तक अचीव कर देना चाहिए था, लेकिन फिर भी हम अभी तक इसको अचीव नहीं कर पाए। और 2020 से ही HAL की तरफ से कहा जा रहा था कि वो 2021 से 22 के बीच साल भर में 24 तेजस को बना पाएंगे, लेकिन वो आज तक उसको अचीव नहीं कर पाए। तो देखने वाली बात यह है कि क्या सच में HAL 2025 तक साल भर में 24 तेजस को बना पाता है या फिर वो फिर से अपनी टाइमलाइन को मिस करने वाले हैं। अगला अपडेट स्पेस से रिलेटेड होने वाला है और अभी हम ISRO की कुछ मेजर प्रोजेक्ट्स के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अनाउंस किया गया। आज पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ISRO की दो मेजर अपकमिंग प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी दिया गया था। आप सब जानते होंगे कि रिसेंटली भारत सफलता के साथ चांद की साउथ पोल रीजन में सॉफ्ट लैंडिंग कर चुका है, जिसमें एक लैंडर को और एक रोवर को चांद पर उतारा गया था। इसके बाद अभी पीएम मोदी जी के द्वारा ये बात बताया जा रहा है कि अभी ISRO की तरफ से किसी रोवर को नहीं बल्कि इंसानों को चांद पर भेजने का फैसला किया जा रहा है, जिसमें ISRO हमारे एस्ट्रोनॉट को चांद पर भेजने वाली है। हालांकि इसे अभी रियलिटी में बदलने के लिए काफ़ी वक्त लगने वाला है, क्योंकि अभी human moon mission या ह्यूमन लूनार मिशन को लॉन्च करने के लिए 2040 तक का टाइमलाइन रखा गया है और इंसानों को चांद पर भेजने से पहले ही ISRO की तरफ से अपनी खुद की एक स्पेस स्टेशन को भी बनाने का फैसला किया जा रहा है। यानी कि जिस तरीके से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है या china की स्पेस स्टेशन है, ठीक वैसे ही भारत की तरफ से भी अपनी खुद की स्पेस स्टेशन को 2035 तक बनाने का फैसला किया जा रहा है और उसके पाँच साल के अंदर ISRO अपनी ह्यूमन लूनार मिशन को लॉन्च करने वाला है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।